नमस्कार, मैं हूं Dr. Nivedita और आज मैं आपसे बात करने वाली हूं कि अस्थमा रोगी कौन से फल हैं जो ले सकते हैं और कौन से फलों को उनको लेने से उनकी जो अस्थमा की परेशानी है, जो कंडीशन है, वो धीरे-धीरे इम्प्रूव होती चली जाएगी। जी हाँ, जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियोस में भी बार-बार डिस्कस किया है कि आपको अस्थमा अगर है तो आपको अपनी immunity पे काम करना होगा, क्योंकि अस्थमा ज़्यादातर उन्हीं पेशेंट्स को होती है जिनकी या तो immunity बहुत कम है या ओवर रिस्पॉन्सिव है। तो आपको अपने immunity पे काम करना है और उस immunity पे काम करने के लिए आपको antioxidants की रिक्वायरमेंट है। और हमें antioxidants कहाँ से मिलते हैं? फलों से, सब्जियों से, दालों से या सीड्स से या फिर nuts से। तो फलों का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अगर आप अस्थमा पेशेंट्स हैं तो आप सोच समझ के फल खाएं, ये भी ज़रूरी है, क्योंकि सारे फल अस्थमा पेशेंट्स नहीं ले सकते हैं। लेकिन कुछ चुनिंदा फल अगर आप लेते हैं, ऑन रेगुलर बेसिस अगर आप लेते हैं, तो आपकी कंडीशन दिन पर दिन इम्प्रूव होती चली जाएगी और आपकी अस्थमा के अटैक्स अगर पड़ रहे हैं तो वो धीरे-धीरे उनकी इंटेंसिटी कम होती चली जाएगी और टाइम पीरियड ड्यूरेशन भी बढ़ता चला जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है कि ये समझ लें कि कौन-कौन से फल हमें अपनी डेली रूटीन में इनकॉर्पोरेट करने हैं। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया immunity के बारे में, अगर आपको अपनी immunity बढ़ानी है तो vitamin -C rich fruits को अपनी डेली रूटीन में इनकॉर्पोरेट करना चाहिए। तो जितने भी ऐसे fruits हैं जिसमें vitamin -C बहुत ज़्यादा अमाउंट में है उसे आप ज़रूर लें। जैसे कि आप संतरे की बात कर सकते हैं या आप पपीते की बात कर सकते हैं, आप lemon की बात कर सकते हैं। तो जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं इसके साथ में आप आंवले की बात कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें vitamin -C rich हैं और ये आपकी बॉडी में immunity को बढ़ाने में काम करेगी और साथ ही साथ ये रिच इन antioxidants हैं। antioxidants आपके शरीर के free radicals को nullify करके आपकी बॉडी को इम्यूनाइज करते हैं, immunity देते हैं। तो ये सारे फल आप ज़रूर इनकॉर्पोरेट करें। इसी के साथ में ये जान लें कि अगर आपको अस्थमा का अटैक अभी हाल फिलहाल में आया हुआ है या आपको ये कंडीशन चल रही है रेगुलर बेसिस पे, तो ये सारे फल थोड़े खट्टे होते हैं जिनकी तासीर थोड़ी ठंडी होती है। तो सुबह और रात को ये फल आपको नहीं लेने हैं, दिन के टाइम में आप ये फल ले सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको कंडीशंस हैं, अगर आपकी कंडीशंस बहुत ज़्यादा वर्स हैं, अस्थमा की कंडीशन बहुत ज़्यादा है आपको, तो उस कंडीशन में आप एप्पल और papaya आंख बंद करके ले सकते हैं। मतलब अस्थमा के पेशेंट्स को एप्पल और papaya ज़रूर लेना चाहिए, भरपूर मात्रा में लेना चाहिए, because एक तो आपका इससे डाइजेशन इंप्रूव होता है, ये fiber-rich होती हैं, इनके अंदर antioxidants हैं जो आपकी बॉडी को इम्यूनाइज करते हैं, आपकी बॉडी में immunity बढ़ा देते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको इनकॉर्पोरेट करनी है। जैसे मैंने आपको बताया कि vitamin -C rich fruits, apple, papaya. In fact अगर ये कंडीशन आपकी नहीं है, यानी कि अस्थमा आपको रेगुलर बेसिस पे नहीं है प्रॉब्लम इसकी, आपको मंथ में एक बार या दो बार अटैक्स आते हैं या कभी सीजन चेंज होने पे आते हैं, तो बनाना भी आप अपने रूटीन में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, because इसके अंदर पोटेशियम होता है एंड अगेन होते हैं, तो ये आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप अस्थमा से जूझ रहे हैं एट प्रेजेंट तो इसको रेगुलर बेसिस पे ना लें। मतलब अगर आप इनहेलर्स आपको यूज़ करनी पड़ रही है, मेडिसिन लेनी पड़ रही है, तो आप ठंडे फल या बनाना थोड़े टाइम के लिए अवॉइड करें, ओकेजनली ले सकते हैं, बट रेगुलर बेसिस पे आप एप्पल papaya ज़रूर ले सकते हैं। इसी के साथ में जितनी भी बेरीज़ होती हैं, बेरीज़ यानी कि स्ट्रॉबेरीज़ या फिर हम बात कर सकते हैं ब्लैकबेरीज़ की, या फिर हम बात करते हैं इंडियन गूसबेरीज़ यानी कि आंवला की, ये सारी berries again antioxidant rich होती हैं, vitamin -C रिच होती हैं, तो ये आपकी immunity पे काम करेगी, आपकी immunity strong बनाएगी और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि आपके जो अस्थमा के अटैक हैं वो आपके कम होते चला चले जा रहे हैं, इंटेंसिटी कम होती चली जा रही है और अस्थमा की जो कंडीशन है वो धीरे-धीरे आपकी इम्प्रूव होती चली जा रही है। तो ये कुछ fruits आप अपनी डेली रूटीन में ज़रूर शामिल करें और मुझे बताएं कि आपको कैसा इम्प्रूवमेंट मिला है। अगर अस्थमा से रिलेटेड कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है आपके दिमाग में, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके या फिर दिए हुए नंबर्स पे कॉल करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैं और मेरी टीम पूरी तरीके से कोशिश करेगी आपकी हेल्प करने की। धन्यवाद।